తగ్గేదేలే.
Pushpa అంటే ఫ్లవర్ అనుకుంటివా? ఫైర్.
तो फाइनली दोस्तों इंडियन बॉक्स ऑफिस पर इस हफ्ते रिलीज हुई फिल्म स्पाइडरमैन और Pushpa हिंदी बॉक्स ऑफिस के साथ साथ वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर लगातार बेहतरीन कमाई कर रही है और कई सारे रिकॉर्ड्स अपने नाम कर चुकी है। तो वहीं दोस्तों बॉलीवुड की तीन बड़ी फिल्में तड़प, अंतिम और सूर्यवंशी भी बॉक्स ऑफिस पर अपनी लाइफ टाइम रन पूरी कर चुके हैं और अब दोस्तों इन तीनों ही फिल्मों का जो life time box office collection है वो अपडेट होकर आ चुका है। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं इन तीनों ही फिल्मों के life time box office collection के बारे में, Pushpa के चार दिनों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस के बारे में और स्पाइडरमैन के पांच दिनों के अपडेटेड बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस के बारे में, और जानने वाले हैं दोस्तों कि इन सभी फिल्मों में आज बॉक्स ऑफिस की बाजी किसने मारी है, कौन सी फिल्म दोस्तों इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 2021 की हाईएस्ट ग्रॉसर फिल्म बन रही है और triple R Indian box office पर अपने पहले दिन कितने करोड़ की ओपनिंग ले सकती है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा अगर आप भी इन सभी फिल्मों का इंतजार बेसब्री से कर रहे थे और सुपरस्टार अक्षय कुमार, सलमान खान, Allu Arjun और जूनियर एनटीआर के डाहट फैंस है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग यहां पर बात कर लेते हैं बॉलीवुड की पिछली फिल्मों के अभी तक के टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस के बारे में। तो सबसे पहले बात की जाए यहां पर अंतिम के अभी तक के टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस की। जैसा कि आप सभी जानते हैं दोस्तों कि अंतिम एक गैंगस्टर एक्शन थ्रिलर फिल्म थी जिसके लीड में आपको बॉलीवुड के मेगा स्टार सलमान खान और आयुष शर्मा नजर आए थे। महेश मांजरेकर सर के डायरेक्शन में बनने वाली दोस्तों इस फिल्म को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर लगभग बत्तीस सौ स्क्रीन पर रिलीज किया गया था, जहां पर इस फिल्म ने अपने पहले ही दिन पांच करोड़ दस लाख रुपए की ओपनिंग ली। बताते चले दोस्तों आपको कि इस फिल्म को ऑडियंस की तरफ से काफी अच्छे रिव्यूज मिले थे, लेकिन दोस्तों इस फिल्म ने अपने शुरुआती तीन दिनों के वीकेंड में सिर्फ उन्नीस करोड़ रुपए ही कमाए। बताते चले दोस्तों आपको कि सुपरस्टार सलमान खान के सुपर स्टारडम की वजह से इस फिल्म का अपने पहले ही हफ्ते का जो टोटल कलेक्शन था वो बत्तीस करोड़ रुपए का रहा। लेकिन अगर बात करें हम लोग यहाँ पर इस फिल्म के अभी तक के टोटल बॉक्स ऑफिस की, तो दोस्तों बता दें आपको कि सुपरस्टार सलमान खान की इस फिल्म ने अपने लाइफ टाइम में लगभग बयालीस करोड़ रुपए की कमाई ऑल ओवर इंडिया से की है। वहीं वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म का जो टोटल कलेक्शन है वो साठ करोड़ रुपए का रहा है। पैंतालीस करोड़ दोस्तों इस फिल्म का बजट था। इस हिसाब से देखा जाए तो दोस्तों ये फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई है। बात की जाए दोस्तों यहाँ पर तड़प के अभी तक के टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस की, तो जैसा कि आप सभी जानते हैं दोस्तों कि तड़प से अन्ना के बेटे यानी कि सुनील शेट्टी के बेटे अहान शेट्टी ने बॉलीवुड में अपना डेब्यू किया है और यह फिल्म दोस्तों एक दो हज़ार अठारह की Telugu hit film R X hundred की ऑफिशियल रीमेक है। अहान शेट्टी के साथ साथ दोस्तों इस फिल्म में आपको ब्यूटीफुल तारा सुतारिया भी नजर आई है, जिसका डायरेक्शन किया था मिलन लुथरिया ने। दोस्तों बताते चले आपको कि लगभग तीस करोड़ रुपए के बजट से बनने वाली तड़प को भी इंडियन बॉक्स ऑफिस पर ऑडियंस की तरफ से काफी अच्छी ओपनिंग मिली और काफी अच्छा रेस्पॉन्स मिला। इस फिल्म ने दोस्तों अपने पहले ही दिन चार करोड़ पंचानवे लाख रुपए की कमाई इंडियन बॉक्स ऑफिस पर करी। वहीं दोस्तों अपने शुरुआती तीन दिनों के वीकेंड में यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर लगभग सोलह करोड़ रुपए कमा चुकी थी।
बात की जाए दोस्तों इस फिल्म के फर्स्ट वीक की, तो दोस्तों अपने पहले हफ्ते में इस फिल्म का बॉक्स ऑफिस पर जो कलेक्शन आया वो रहा था 25 करोड़ रुपए का। वहीं अपने दूसरे हफ्ते में इस फिल्म ने इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 6 करोड़ रुपए कमाए। बताते चले दोस्तों आपको कि 30 करोड़ रुपए के बजट से बनने वाली इस फिल्म ने अपना बजट सिर्फ दो ही हफ्तों में रिकवर कर लिया था। वहीं दोस्तों ये इस फिल्म का तीसरा हफ्ता चल रहा था और इस हफ्ते दोस्तों इस फिल्म का जो टोटल कलेक्शन है वो एक करोड़ बीस लाख रुपए का रहा है। इस तरह से यह फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर बत्तीस करोड़ बीस लाख रुपए की कमाई और वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर 40 करोड़ रुपए की कमाई के साथ एक हिट फिल्म साबित हुई है। बात की जाए दोस्तों यहां पर सूर्यवंशी की, तो दोस्तों अक्षय कुमार की फिल्म सूर्यवंशी को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 45 दिन पूरे हो चुके हैं और अब दोस्तों ये फिल्म इंडियन सिनेमा घरों से निकल चुकी है। बताते चले दोस्तों आपको कि रोहित शेट्टी के डायरेक्शन में बनने वाली इस फिल्म को ऑडियंस की तरफ से काफी अच्छा रेस्पॉन्स मिला था और यही वजह रही दोस्तों कि इस फिल्म ने अपने पहले दिन जहां सत्ताईस करोड़ रुपए की ओपनिंग ली, वहीं दोस्तों अपने पहले हफ्ते में एक सौ इक्कीस करोड़ रुपए कमाने में सफल रही। यह फिल्म दोस्तों बॉलीवुड की दो हज़ार बीस और इक्कीस में रिलीज होने वाली सबसे बड़ी फिल्म बन चुकी है और इस फिल्म का इंडियन बॉक्स ऑफिस पर जो लाइफ टाइम कलेक्शन है वो एक सौ सत्तानवे करोड़ रुपए का रहा है। साथ ही साथ दोस्तों वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म का जो लाइफ टाइम है वो तीन सौ करोड़ से ज्यादा का रहा है और सुपरस्टार अक्षय कुमार की ये फिल्म दो हज़ार इक्कीस की इंडियन सिनेमा की सबसे बड़ी ग्रोसर फिल्म बन चुकी है। हालांकि दोस्तों इस फिल्म के रिकॉर्ड्स को तोड़ने के लिए अब Pushpa बॉक्स ऑफिस पर धमाकेदार कमाई कर रही है और देखना यह होगा दोस्तों कि Pushpa इस फिल्म के रिकॉर्ड्स को कितने दिन में तोड़ लेती है। बात की जाए दोस्तों अब यहाँ पर इस हफ्ते रिलीज हुई film Spiderman no way home के अभी तक के टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस के बारे में, तो जैसा कि आप सभी जानते हैं दोस्तों कि स्पाइडरमैन नो वे होम इस फ्रेंचाइजी की अब तक की सबसे मोस्ट अवेटेड फिल्म थी, जिसने कि इंडियन बॉक्स ऑफिस के साथ साथ वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर एक ऐतिहासिक ओपनिंग ली और अपने पहले ही दिन दोस्तों इस फिल्म ने जहां इंडियन बॉक्स ऑफिस पर बयालीस करोड़ रुपए कमाए, वहीं दोस्तों वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म अपने पहले ही दिन एक सौ पच्चीस मिलियन के आंकड़े को पार करने में सफल रही। यानी कि दोस्तों इस फिल्म ने अपने पहले ही दिन वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर लगभग नौ सौ करोड़ रुपए की ओपनिंग ले ली थी। दोस्तों बताते चले आपको कि स्पाइडरमैन नो वे होम ने एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर और एवेंजर्स एंड गेम जैसी बड़ी फिल्मों के रिकॉर्ड्स को भी तोड़ दिया और बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई। बात की जाए इस फिल्म के सेकंड डे की, तो दोस्तों इस फिल्म को अपने सेकंड डे भी इंडियन बॉक्स ऑफिस पर ऑडियंस की तरफ से काफी अच्छा रेस्पॉन्स मिला और इस फिल्म ने अपने दूसरे दिन इंडियन ग्रॉस बॉक्स ऑफिस पर कमाए पच्चीस करोड़ रुपए। वहीं दोस्तों अपने तीसरे दिन भी इस फिल्म ने इंडियन बॉक्स ऑफिस पर आउटस्टैंडिंग ग्रोथ दिखाई और कमाए तीस करोड़ रुपए। इसी के साथ दोस्तों ये फिल्म अपने शुरुआती तीन दिनों में इंडियन ग्रॉस बॉक्स ऑफिस पर सौ करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर चुकी थी। वहीं दोस्तों इंडियन नेट बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म का अपने शुरुआती तीन दिनों का जो कलेक्शन था वह लगभग अठहत्तर करोड़ रुपए का हो चुका था। बात की जाए दोस्तों यहां पर इस फिल्म के चौथे दिन के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस की, तो दोस्तों अपने चौथे दिन भी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर आउटस्टैंडिंग होल्ड किया और बेहतरीन कमाई के साथ इस फिल्म ने कमाए हैं पैंतीस करोड़ रुपए। इसी के साथ दोस्तों इस फिल्म का ऑल ओवर इंडिया से अपने शुरुआती चार दिनों का जो ग्रॉस बॉक्स ऑफिस कलेक्शन है वो लगभग एक सौ चालीस करोड़ रुपए का हो चुका है। साथ ही साथ दोस्तों नेट बॉक्स ऑफिस पर भी ये फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 100 करोड़ रुपए की कमाई कर चुकी है। बात की जाए दोस्तों इस फिल्म के पांचवें दिन की, तो दोस्तों आज भी इस फिल्म को लेकर ऑडियंस के बीच में काफी अच्छा क्रेज देखने को मिल रहा है। फैमिली ऑडियंस के साथ साथ दोस्तों बच्चे भी इस फिल्म को काफी इंजॉय कर रहे हैं और यही वजह है दोस्तों कि ये फिल्म आज अपने पांचवें दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर लगभग तेरह करोड़ रुपए की कमाई कर रही है। इसी के साथ दोस्तों इस फिल्म का जो टोटल कलेक्शन है वो इंडियन नेट बॉक्स ऑफिस पर लगभग एक सौ बाईस करोड़ रुपए का हो चुका होगा और ग्रॉस बॉक्स ऑफिस पर एक सौ पचास करोड़ की कमाई के साथ यह फिल्म इंडिया में एक हाईएस्ट ग्रॉसर फिल्म बन चुकी होगी। आपको दोस्तों ये फिल्म कैसी लगी हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। अब बात कर लिया दोस्तों यहाँ पर स्टाइलिश सुपरस्टार Allu Arjun की फिल्म Pushpa के अभी तक के टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस के बारे में। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं दोस्तों कि Pushpa स्टाइलिश सुपरस्टार Allu Arjun की कैरियर की पहली पैन इंडिया फिल्म है जिसे कि हिंदी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम भाषा में एक साथ रिलीज किया गया है। दोस्तों बताते चले आपको कि Allu Arjun की इस फिल्म को ऑडियंस की तरफ से आउटस्टैंडिंग रिव्यूज मिले। Allu Arjun के कैरेक्टर और उनके काम को काफी पसंद किया गया और यही वजह रही दोस्तों कि इस फिल्म ने अपने पहले ही दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस के साथ साथ वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर इकहत्तर करोड़ रुपए की ब्लॉकबस्टर ओपनिंग ली और सभी हैटर्स की बोलती बंद कर दी। दोस्तों बता दें आपको कि इस फिल्म के लिए महेश बाबू के फैंस और कई सारे साउथ एक्टर्स के फैन बुराइयां कर रहे थे और इस फिल्म को भला बुरा बोल रहे थे, लेकिन दोस्तों जैसे ही इस फिल्म को ऑडियंस की तरफ से अच्छे रिव्यूज मिले वैसे वैसे दोस्तों इस फिल्म के कलेक्शंस में काफी अच्छी ग्रोथ देखी गई। इस फिल्म ने दोस्तों अपने पहले दिन जहां इकहत्तर करोड़ रुपए ऑल ओवर वर्ल्ड से कमाए, वहीं अपने दूसरे दिन भी इस फिल्म के जो कलेक्शंस थे वो पैंतालीस करोड़ रुपए के रहे। इस तरह से यह फिल्म अपने शुरुआती दो दिनों में एक सौ सोलह करोड़ रुपए की कमाई कर चुकी थी। लेकिन दोस्तों इस फिल्म ने अपने तीसरे दिन जिस तरह की outstanding growth Indian box office के साथ साथ वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर दिखाई है, उसके बाद तो यही कहना होगा दोस्तों कि ये फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर बन चुकी है। जी हां दोस्तों, आप सभी को बताते चले कि इस फिल्म ने अपने तीसरे दिन एक बार फिर से धमाकेदार ग्रोथ दिखाई और कमाए सत्तावन करोड़ रुपए। और इसी के साथ दोस्तों ये film world wide box office पर अपने शुरुआती तीन दिनों में एक सौ तिहत्तर करोड़ रुपए की ब्लॉकबस्टर कमाई कर चुकी है। आज दोस्तों इस फिल्म का बॉक्स ऑफिस पर चौथा दिन है और आज भी इस फिल्म के जो कलेक्शन है वो धमाकेदार आ रहे हैं। यही वजह है दोस्तों कि ये फिल्म आज अपने चौथे दिन बॉक्स ऑफिस पर लगभग बीस करोड़ रुपए की कमाई कर रही है। और इसी के साथ दोस्तों इस फिल्म का जो कलेक्शन है वो एक सौ तिरानवे करोड़ रुपए का हो चुका होगा और एक सौ अस्सी करोड़ रुपए के बजट से बनने वाली दोस्तों ये फिल्म अपने बजट रिकवर करते हुए एक ब्लॉकबस्टर फिल्म बन चुकी होगी। वहीं दोस्तों अब बात कर ली जाए इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अगले साल रिलीज होने वाली सबसे महंगी और सबसे बड़ी फिल्म ट्रिपल आर के बॉक्स ऑफिस प्रेडिक्शन के बारे में, जिसके लीड में आपको junior NTR, mega power star Ramcharan, Ajay Devgan और आलिया भट्ट नजर आने वाली है। दोस्तों एस एस राजामौली सर के डायरेक्शन में बनने वाली इस फिल्म का ऑडियंस को काफी बेसब्री से इंतजार है और हिंदी में दोस्तों इस फिल्म का जिस तरह का शानदार प्रमोशन हो रहा है, यह फिल्म हिंदी बॉक्स ऑफिस पर एक ऑल टाइम ओपनर साबित होने वाली है। बताते चले दोस्तों आपको कि लगभग साढ़े चार सौ करोड़ रुपए के बजट से बनने वाली इस फिल्म को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर सात जनवरी को रिलीज किया जाना है, जो कि अपने पहले ही दिन हिंदी में लगभग पंद्रह से बीस करोड़ रुपए की ओपनिंग ले सकती है। वहीं दोस्तों वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म का अपने पहले ही दिन का जो कलेक्शन है वो एक सौ बीस से एक सौ करोड़ रुपए का रह सकता है। इस फिल्म का दोस्तों जिस तरह का बेहतरीन ट्रेलर हम सभी को देखने को मिला, जिस तरह का शानदार प्रमोशन इस फिल्म का मुंबई, हैदराबाद और सभी जगह हो रहा है, उस हिसाब से दोस्तों ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक बड़ी ओपनिंग ले लेगी। आपको क्या लगता है दोस्तों, क्या ट्रिपल आर का इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अपने पहले दिन का कलेक्शन 100 करोड़ से ज्यादा का रहेगा या नहीं? हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा और बॉक्स ऑफिस, बॉलीवुड और साउथ से जुड़ी सभी अपडेट्स के लिए आपके अपने चैनल Review Bazaar को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।